सलमान खान का controversial reality show Bigg Boss 16 लगातार सुर्खियों में छाया हुआ है। हाल ही में इस शो से TV actor gautam vig eliminate हुए हैं। गौतम का घर से बेघर होने से उनके चाहने वालों को तगड़ा झटका लग चुका है। वेल यही नहीं बल्कि उन्हें भी अपने इविक्शन पर विश्वास नहीं हो रहा है। ऐसे में बिग बॉस 16 के घर से बाहर आने के बाद गौतम विग ने अपनी राय सबके सामने रखी है और बिग बॉस को लेकर कई सारी बातें भी कही है। हाल ही में एक इंटरव्यू के दौरान बिग बॉस से बाहर आते ही गौतम विग ने अपने इविक्शन पर कहा कि मैं हैरान हूँ और ये मानने में थोड़ा वक्त लगा कि मैं घर से बाहर हो गया हूँ। मुझे अभी भी बिग बॉस के सपने आ रहे हैं। प्रियंका नॉमिनेशन टास्क में मेरे साथ खेल गई। वो खुद को और अंकित को बचाना चाहती थी और ये भी जायज ही है। अगर वो ये सब मुझे बताकर करती तो शायद कम ही तकलीफ होती मुझे। मैंने प्रियंका को प्रार्थना करने के लिए भी कहा था कि मैं इविक्शन से ना बचूं, वरना मैं घर के अंदर उसका रहना मुश्किल कर दूंगा। इविक्शन के दिन हर कोई बिग बॉस 16 के घर से शालीन भनोट के जाने की उम्मीद कर रहा था। उन्होंने एमसी स्टैन और खुद के बीच हुए झगड़े के बाद अनाउंस ही कर दिया था, हम सब इसी को लेकर तैयार थे और शालीन ने अपना बैग भी पैक कर लिया था। ये बात उसके अहंकार और स्वाभिमान पर आ गया था, लेकिन जब उन्होंने अपने फैसले को वापस किया तो सभी ने ऐसा ही सोचा कि सौंदर्या बाहर हो सकती है, क्योंकि वो खुद बिग बॉस के घर से बाहर जाना चाहती थी। वो ठीक नहीं थी और बहुत ही ज्यादा स्ट्रेस से जूझ रही थी। मेरा तो किसी ने सोचा भी नहीं था कि मैं बिग बॉस के घर से बाहर हो जाऊंगा। जब गौतम से सौंदर्या शर्मा संग रिलेशनशिप को लेकर सवाल किया गया तो उन्होंने कहा कि सौंदर्या और मैं पहले एक दूसरे को नहीं जानते थे। वास्तव में हम शुरुआत में काफी लड़े और धीरे-धीरे एक दूसरे के करीब आए और एक दूसरे को पसंद करने लग गए, लेकिन हमारे रिश्ते को इतना अहम बना दिया गया कि हफ्तों तक ये हॉट टॉपिक बना रहा। ये इतना अहम हो गया कि ये मेरे खेल पर भी भारी पड़ने लग गया। मैं पूरे शो में केवल सौंदर्या संग अपने रिश्ते को सही ठहरा रहा था और इसी दौरान मैंने जो कुछ भी किया उसे दरकिनार कर दिया गया। ये क्लियर नहीं है कि मैं सौंदर्या के साथ ज्यादा समय बिताऊंगा क्योंकि हम एक दूसरे को पसंद करते हैं। इस वजह से दूसरों को लगा कि मैं उन्हें टाइम नहीं दे सकता। मैं खेल को समझ गया था मगर दूसरी चीज पर ज्यादा फोकस हो गया। मुझे बात साबित करने के लिए काफी दबाव डाला गया कि सौंदर्या के लिए मेरे मन में मेरा प्यार फेक नहीं था। 150 कैमरे के सामने कोई 50 दिन एक्टिंग नहीं कर सकता, इतना बड़ा एक्टर नहीं हूँ। हाँ, लेकिन इसने मेरे खेल को काफी प्रभावित किया क्योंकि सौंदर्या सहित सभी ने मुझ पर हर समय खुद को सही ठहराने के लिए काफी दबाव डाला था। अगर घर में सौंदर्या का किसी से झगड़ा होता था तो मैं उससे बात करता था तो वो नाराज हो जाती थी। मैंने उस सबसे दूर होने की पूरी कोशिश की। मुझे लगता है कि अंकित गुप्ता, सुम्बुल तौकीर और एमसी स्टैन बिग बॉस के घर से बेघर होने के ज्यादा हकदार थे। वहीं टीना दत्ता ने भी शो में कुछ खास नहीं किया। तो दोस्तों, इसको लेकर क्या है आपकी राय? बिग बॉस 16 को लेकर आप क्या कहेंगे? गौतम विग के एविक्शन पर आप क्या कहेंगे? साथ ही साथ उनके इन बयान पर क्या कहेंगे? कमेंट सेक्शन में बताना बिल्कुल भी ना भूलें और हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें।